Hey guys, welcome to Dehradun study point. मैं हूं मोहित सिंह रावत। तो दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dehradun study point में। तो बहुत से ऐसे स्टूडेंट्स हैं दोस्तों जो कुछ प्रश्नों पे कंफ्यूज हो रहे हैं। कंफ्यूज इस सेंस में हो रहे हैं कि कहीं किताबों में आपको कुछ और मिल रहा होगा और कहीं किताबों में कुछ और मिल रहा होगा, लेकिन दोस्तों कुछ क्वेश्चन तो ऑथेंटिक रूप से सही हैं और कुछ किताबों में आपको गलत भी दिया है। मैं ये नहीं कहता हूं कि सभी किताबों में, लेकिन कुछ किताबों में गलत दिया हो, जिस आधार पर आप ये कह रहे हैं कि यह प्रश्न गलत दिया है आयोग ने, तो उन दो प्रश्नों को दोस्तों मैं आपके सामने यहाँ पे रखने वाला हूं। मेरी नजर में अभी दो प्रश्न ऐसा आए जिन्हें मैं बार बार ऐसे सुन रहा हूं कि इनमें आयोग ने गलत आंसर दिया है, जबकि आयोग का यह आंसर सही है दोस्तों। ऐसे ही अगर आपको भी ऐसा लगता है कि कुछ प्रश्न ऐसे हैं जो सही हैं और स्टूडेंट्स क्या कर रहे हैं कि उन पर बार बार प्रत्यावेदन दे रहे हैं कि यह प्रश्न गलत है, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में भी लिखे दोस्तों। हम मिलकर क्या करेंगे, उसका जो ऑथेंटिक सोर्स है वह खोजेंगे और आपके सामने रखेंगे। तो जैसे पहला क्वेश्चन यही है जो 5 दिसंबर की पहली शिफ्ट का था। प्रश्न यह था दोस्तों कि जो मेन बाउंड्री थ्रस्ट है यानी MBT, जो मेन बाउंड्री थ्रस्ट है वो किसे अलग करने का काम करता है? लघु हिमालय शिवालिक को, शिवालिक एवं तराई भाबर को, उच्च हिमालय एवं लघु हिमालय को, या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यानी लेजर हिमालय और शिवालिक, यानी लघु हिमालय और शिवालिक को। और आयोग ने भी इसका आंसर यही माना है, बिल्कुल सही है, इसमें कोई भी डाउट नहीं है कि यह गलत है। अगर बात करें दोस्तों कि आप पूछोगे कि ऐसा कैसे, तो दोस्तों आप यहाँ पे देखिए, सबसे पहले तो ये एक बहुत ही ऑथेंटिक बुक है दोस्तों, और इस बुक के अगर पब्लिकेशंस की बात करें, आप यहाँ पे देखिए, यह है MC Grow Hill Education India Private Limited, बहुत ही ऑथेंटिक बुक है। और जहां पे अगर बात करें तो यूपीएससी पर्पज के जो प्रश्न भी होते हैं वहां पे इस बुक के माध्यम से ऑब्जेक्शन दिया जा सकता है। काफी अच्छी बुक है और यह प्रश्न दोस्तों आपको एनसीईआरटी में भी सही मिलेगा। लेकिन कुछ स्टूडेंट में अगर बात करें तो वो कुछ नाम से कंफ्यूज हो रहे हैं, जैसे फॉल्ट में कंफ्यूज हो रहे हैं, थ्रस्ट में कंफ्यूज हो रहे हैं, तो ये कंफ्यूज नहीं है दोस्तों। आपको समझना होगा कि आयोग ने पूछा क्या था। देखिए दोस्तों, अगर आप यहाँ पे देखें जो मेन बाउंड्री थ्रस्ट है यानी MBT है, मेन बाउंड्री थ्रस्ट मध्य हिमालय से अलग करती है किसे, जो ये शिवालिक श्रेणी है, आप यहाँ पे आराम से पढ़ना, जो शिवालिक है और जो मध्य हिमालय है उसे अलग करने का काम MBT करती है, मेन बाउंड्री थ्रस्ट। और मेन बाउंड्री थ्रस्ट के जगह में कहीं पर आपको मेन बाउंड्री फॉल्ट भी मिलेगा, कोई अलग बात नहीं है दोस्तों। जैसे हम जल को नीर कहते हैं, नीर को जल कहते हैं, पानी भी कहते हैं, बात वही है, कोई अंतर नहीं है। मेन बाउंड्री थ्रस्ट भी कह सकते हैं। और किसी किताब में आपको शायद फॉल्ट दिख रहा होगा, इस कारण आप कंफ्यूज हो रहे होंगे। जैसे आप यहां पे भी देख सकते हैं दोस्तों कि इसका राइट आंसर तो यही हो गया कि मेन बाउंड्री थ्रस्ट मध्य हिमालय को, मध्य हिमालय के और भी नाम है, जैसे बाह्य हिमालय हो गया, या फिर हम इसे यूं कहें कि लघु हिमालय हो गया, तो इसके ही नाम है और इन्हें अलग करने का काम कौन करता है, MBT करती है शिवालिक से। तो इसका आंसर तो ये हो गया। और दूसरा है जैसे ऑप्शन दोस्तों बी कि शिवालिक और तराई को, तो शिवालिक को और तराई को जो ये है Himalayan frontal fault, Himalayan frontal fault, तो ये शिवालिक और तराई भाबर को अलग करने का काम करती है। अब दोस्तों कहीं कहीं पे आपको हिमालयन फ्रंटल फॉल्ट का नाम भी अलग मिलेगा, आप कंफ्यूज हो जाओगे। अभी रखूंगा दोस्तों मैं आपके सामने वो फोटो भी रखूंगा जो ऑथेंटिक भी है। हिमालयन फ्रंटल फॉल्ट की बात करें वो शिवालिक और तराई भाबर को अलग करने का काम करती है। MBT की बात करें वो लघु हिमालय और शिवालिक हिमालय को अलग करने का काम करती है दोस्तों। और बाकी जो ऑप्शन नंबर सी है उच्च हिमालय और लघु हिमालय को, तो वो जो काम करता है वो करता है एमसीटी, मेन सेंट्रल थ्रस्ट। तो मेन सेंट्रल थ्रस्ट करता है उच्च हिमालय को, जो सबसे उच्च हिमालय है, और उसे लघु हिमालय से। और लघु के बाद जो नीचे आता है दोस्तों वो आता है MBT, MBT. और MBT के जो नीचे आता है दोस्तों वो आता है एचएफएफ, यानी एमसीटी, MBT, एचएफएफ। अब दोस्तों आपके मन में कंफ्यूज हो रहा होगा कि ऐसा कैसे, तो आप यहां पे देखिए दोस्तों, ये तो मैंने आपको सोर्स दिया। ये देखिए दोस्तों इंडियन साइंस एकेडमी का ये रिसर्च पेपर है और वहां की एक फोटो है, आप यहां पे देख सकते हैं। ये देखिए दोस्तों सबसे पहले किस हिसाब से बांटा गया है, ये रहा तराई क्षेत्र और ये रहा शिवालिक क्षेत्र, और इसके बीच में जो यहाँ पे ये दिख रहा है ये है MFT, main frontal thrust. अब आप कहोगे तो अभी तो हमने यहाँ पे पढ़ा था एचएफएफ, तो हिमालयन फ्रंटल फ्रंट का ही दूसरा नाम दोस्तों क्या नाम है, मेन फ्रंटल थ्रस्ट। ये भी कह सकते हैं, जरूर नहीं है फॉल्ट कहें या ये कहें, तो ये भी इसका नाम है। ऐसे ही आगे देखिए दोस्तों, ये है शिवालिक और यह है लेजर हिमालय यानी लघु हिमालय, और यहां पे जो दिया है वो है MBT. दूसरे नंबर पर देखिए MBT, मैन बाउंड्री और थ्रस्ट। तो मैन बाउंड्री थ्रस्ट अब आपको क्लियर हो गया होगा दोस्तों कि लघु हिमालय और शिवालिक के बीच में जो ये लाइन है, जो क्रस्ट है या थ्रस्ट है, वो कौन सा है, MBT है। और उसके बाद आता है एमसीटी, जो हायर हिमालय को लेजर हिमालय यानी महान हिमालय को लघु हिमालय से अलग करने का काम करता है। और फिर उसके बाद जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं एसटीजीएस हो गया, फिर आईटीएसजेड हो गया यानी इंडो सांगपो सचुरेट जोन हो गया। तो ये इसका सोर्स है दोस्तों, आप यहाँ पे देखिए, कंफ्यूज मत होइए। अगर आप कह रहे हैं कि जो बर्नवाल सर की बुक है वहां पे है, तो दोस्तों आपने उस प्रश्न को ठीक से पढ़ा ही नहीं। वहां पे वहां पे लिखा है MBF, main बाउंड्री फाल्ट। तो मैन बाउंड्री फॉल्ट कहे या मैन बाउंड्री थ्रस्ट कहे, दोनों सेम है, कोई अंतर नहीं है। जैसे यहाँ पे जैसे हमने नाम बोला कि मैन फ्रंटल थ्रस्ट कहें या फिर एचएफएफ कहें, हिमालयन फ्रंटल फॉल्ट कहें, फॉल्ट कहें, तो दोनों का मतलब ही दोस्तों सेम है। तो इस पे भी कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, यह ऑथेंटिक डाटा है दोस्तों और 100% सही है। अब चलते हैं दूसरे क्वेश्चन पे। दूसरा क्वेश्चन था कि भारत के सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई। बहुत से ऐसे स्टूडेंट्स हैं वो कह रहे हैं कि ये तो 28 अगस्त को था, 28 जनवरी को था। जो बात सही है दोस्तों, मैं ये नहीं कहता कि गलत है, लेकिन 28 जो जनवरी है 1950 यह भी सही है, लेकिन दोस्तों यहाँ पे स्थापना पूछी गई है। 28 जनवरी 1950 को जो सुप्रीम कोर्ट है उसमें जो जजेस वगैरह हैं उन्होंने अपना कार्यभार संभाला, एकदम मतलब फोर्सली जो काम करना शुरू करते हैं वो 28 जनवरी से किया, लेकिन इसकी स्थापना 26 जनवरी 1950 इसको हो गई थी। आप खुद यहाँ पे देखिए, ये सुप्रीम कोर्ट की ऑफिशियल वेबसाइट है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। The Supreme Court the India into the existence on the sixty 26 जनवरी 1950, यानी खुद आयोग की जो सुप्रीम कोर्ट की जो वेबसाइट है वह भी कह रही है कि 26 जनवरी 1950 को मतलब इसका एग्जिस्टेंस आ गया था, लेकिन जो ऑथेंटिक रूप से आया था, मतलब असल रूप में आया था, वो 28 जनवरी 1950 आया था। लेकिन दोस्तों 28 जनवरी तो यहाँ पे ऑप्शन में दिया ही नहीं है, तो आप इसे कैसे अलग कह सकते हैं? अगर 28 जनवरी दिया होता तो उस कंडीशन में इसके दो आंसर हो सकते थे, लेकिन जब 28 जनवरी ऑप्शन में है ही नहीं और 26 जनवरी ऑप्शन में है तो 26 जनवरी ही सही होना चाहिए, और यही इसका राइट आंसर है, और आयोग ने भी दोस्तों यही माना है। और आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, यह भी पढ़ सकते हैं कि भारतीय न्याय की बात करें कि भारतीय गणतंत्र बनने दो दिन बाद यानी 28 जनवरी 1950 को इसने काम करना शुरू किया, यानी जो भारत का जो सर्वोच्च न्यायालय है, उच्चतम न्यायालय, 26 जनवरी 1950 को अस्तित्व में आया और गणतंत्र दिवस के दो दिन बाद यानी 28 जनवरी 1950 को इसने जो काम करना हो वो शुरू किया था। तो दोस्तों कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जो सही हैं, उन पे प्रत्यावेदन देने का कोई फायदा नहीं है, क्योंकि इससे आयोग का ही समय बर्बाद होगा, क्योंकि जब आयोग के पास बहुत ज्यादा प्रत्यावेदन जाएंगे तो आयोग को अधिक समय लगेगा रिजल्ट देने में। प्रत्यावेदन केवल उन्हीं पे दें जो आपको 100% लगता है कि यह गलत है या फिर इस किताब में इसका आंसर यह है। आप अगर ये कह रहे होंगे कि जैसे यहाँ पे ये था कि ये वाला कि जहाँ पे बर्नवाल सर की बुक में, तो दोस्तों एक बार ठीक से उसे एक बार दोबारा से पढ़िए, तब आपको समझ में आ जाएगा कि वहां पे भी सेम यही बात की गई है। तो दोस्तों इस वीडियो में तो इतना ही बताना था, क्योंकि दो क्वेश्चन जो महत्वपूर्ण है जिसे आप बार-बार कंफ्यूज हो रहे हैं। अगर आपके मन में भी या आपके संज्ञान में भी कुछ ऐसा प्रश्न है जो डाउटफुल है, जबकि यानी एक तो सही है वो, लेकिन बहुत से ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो उसे गलत गलत बता रहे हैं और उस पर प्रत्यावेदन दे रहे हैं, तो उन्हें भी आप रखें। हम मिलकर क्या करेंगे, उसका जो ऑथेंटिक आंसर है वो यहाँ पे खोजेंगे और फिर यहाँ पे हम वीडियो के माध्यम से आपके सामने रखेंगे। तो दोस्तों पसंद आए तो प्लीज हमारे चैनल को सपोर्ट करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। तो धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नई वीडियो में।